Good morning ladies and gentleman, this is me Deepak here and आज बात करते हैं कुछ स्ट्रेटजीज के ऊपर जो बहुत ही ज़्यादा रिवॉर्डिंग एंड बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकती है, बट उसके लिए आपको प्लानिंग एंड इसके साथ प्री प्लानिंग एडजस्टमेंट ये सारा कुछ रेडी होना चाहिए, तो जाके ये स्ट्रेटजी आपको decent profit and decent rewarding हो सकता है। So little about me that कि मैं कुछ पाँच छः सालों से ट्रेडिंग कर रहा हूँ। सो मार्केट में मैंने बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल गलतियाँ करके मैंने बहुत कुछ सीखा है, इम्प्लीमेंट किया है एंड ऑब्जर्व किया है। सो एक मेरा छोटा सा इन्फो था। सो स्ट्रैटेजी है वो cash secured put option strategy है। सो बहुत ही लोगों से बात होता है तो सच में बोलते हैं कि क्या ये सिक्योर्ड है ऑप्शन स्ट्रेटजी एंड क्या हम रियल पैसा डाल सकते हैं इस वाले ऑप्शन स्ट्रेटजी में? बिल्कुल डाल सकते हैं, बट उसके ऊपर आपका अगेन पूरा प्लानिंग होनी चाहिए, सारा एडजस्टमेंट प्लान होना चाहिए, तो जाके हम इस स्ट्रेटजी को एग्जैक्टली कर सकते हैं। सो ये हमारा यूट्यूब चैनल, अगर आपको ऐसे कंटेंट पसंद आ रहा है तो काइंडली काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें। एंड आपका कुछ अपना ट्रेड जो लूज कर रहे हैं आप, you can contact me for discussion also that. So cash secured put option strategy nothing just sell a naked put where you want to buy Nifty और ईटीएफ, ठीक है। सो बेसिक मैं कहना क्या चाहता हूँ कि अगर सपोज मैं यहाँ पे निफ्टी ईटीएफ का मैं एग्जांपल लेके चलता हूँ, ठीक है। अभी आपको निफ्टी ईटीएफ सपोज की खरीदना है, जैसे बाई करना है आपको निफ्टी ईटीएफ, लेकिन क्या है मार्केट 14,000 चल रहा है और ये रेट आपको बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली लग रहा है एंड इस वाले रेट पे आप कंफर्टेबल नहीं है निफ्टी ईटीएफ को खरीदने के लिए। सो, अब दो चीज़ क्या हो सकता है कि वेट कर सकते हैं, अगर निफ्टी नीचे की तरफ आया तो आप बाई करेंगे एंड ऊपर की तरफ गया तो फिर आपको वेट करना पड़ेगा, मतलब कि अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही है आपको एंट्री का, ठीक है, इस ट्रेड में एंट्री करने का अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रहा है। सो, इस वाले स्ट्रैटेजी को हम क्या करें, इंप्लीमेंट करेंगे। सो, स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है, अभी सपोज आपको ऐसा लगता है कि निफ्टी अगर 13,000 एक बार चला गया तो मैं ईटीएफ को खरीद लूँगा, ठीक है। सो 13,000 जाना और नहीं जाना ये तो पूरा प्रेडिक्शन है, मार्केट का क्या है नहीं है, बट ये स्ट्रेटजी को इम्प्लीमेंट क्या करेंगे कि 13,000 को पुट को हम क्या करेंगे यहाँ पे एक सेल करेंगे, ठीक है। सपोज उसकी कॉस्ट जो है वो हंड्रेड रुपीज़ समथिंग की चल रही है। सो, अब हमने क्या किया, हमारा जो नेट पोजीशन खड़ा हो गया वो आपको 13,000 पुट एक सेल में खड़ा हो गया, ठीक है, जिसकी कॉस्ट हंड्रेड रुपीज़ थी। सो, इस वाले में क्या है सेवन हंड्रेड इंटू सेवेंटी फाइव हमने इसको सेल किया है तो हमारा मैक्सिमम जो प्रॉफिट है सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपया हो सकता है अगर निफ्टी इसके ऊपर ऊपर एक्सपायर की तो ये हमारा मैक्सिमम प्रॉफिट है। सो, अब इनकेस दो चीज़ है, मार्केट अपसाइड है तो ये ट्रेड आपके फेवर में है, भले ही आपको निफ्टी ईटीएफ नहीं मिला बट आपको 7500 का एक डिसेंट रिटर्न यहाँ पे ज़रूर मिल रहा है। तो अपसाइड में आपको कोई दिक्कत नहीं है, निफ्टी अगर 13,500, 13,000 के ऊपर ऊपर एक्सपायर कर रही है तो भी आपको ये प्रॉफिट है। बट प्रॉब्लम क्या है कि जब निफ्टी हमारे निफ्टी मतलब पुट को सेल करने के पास 13,500 को सेल करने के बाद क्या है कि निफ्टी अब डाउनसाइड की तरफ बढ़ रही है एंड हमारा जो 100 प्रीमियम है वो इंक्रीज हो रहा है, 120, 130 ऐसे हो रहा है। सो, ऐसे केस में क्या है कि हम अपने, आ, अपने, अपने स्ट्राइक्स को एडजस्ट करेंगे। सो फर्स्ट थिंग इज़ क्या कि फर्स्ट थिंग इज़ क्या कि अगर सच में आपको थर्टीन थाउजेंड एक कंफर्टेबल रेट लग रहा है, आपको लग रहा है कि हाँ ये एक अच्छा डील है, तो you can buy it, square up the put and buy it Nifty ETF। But आप फिर भी आप कंफर्टेबल नहीं है इस वाले रेट पे, आपको लगता है कि नहीं निफ्टी यहाँ से भी नीचे जा सकती है, सो सिंपली आप अपने नीचे वाले साइड में जा सकते हैं। दैट मीन्स क्या, 12,500 की तरफ से, ठीक है। सो, इस वाले पार्ट में क्या है कि but if Nifty touch तो नेकेड सेल स्ट्राइक, मतलब कि नीचे की तरफ गई तो मुझे क्या करना है वो एडजस्टमेंट नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। सो, अभी हम क्या थे कि 13,000 के साथ बैठे थे, ठीक है। 13,000 को पुट को हमने सेल किया, निफ्टी नीचे की तरफ आ गई, लेट्स से कि 500 पॉइंट नीचे की तरफ आ गई जहाँ से भी आपने सेल किया है, और जो हंड्रेड रुपीज़ था वो आपको वन फोर्टी रुपीज़ हो गया या फिर वन सिक्सटी रुपीज़ हो गया। ये अभी हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हैं क्योंकि डिपेंड ऑन द टाइम कि किस टाइम पे ये जा रहा है, ठीक है। सो, अगर ये हुआ एंड नीचे की तरफ आया और अगर आप फिर भी कंफर्टेबल नहीं है थर्टीन थाउजेंड के लेवल पे कम खरीदने के लिए, सो आप अपने ट्रेड को क्या करेंगे, अपने स्ट्राइक्स को ब्रिंग डाउन करेंगे नीचे के साइड में। सो, अभी हमारा ओपन पोजीशन जो था वो थर्टीन थाउजेंड पे है, लेकिन अब हम क्या करेंगे ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड वाले पे स्ट्राइक पे आएंगे, जहाँ पे हमें एक एटलीस्ट अच्छा खासा प्रीमियम मिल रहा हो, ठीक है। प्रीमियम भी कैसे सेलेक्ट करना है या फिर ये लेवल भी कैसे सेलेक्ट करना है वो देखते हैं एक बार। आपने हंड्रेड रुपीज़ पे सेल किया था, हंड्रेड का क्या हो गया, वन फोर्टी हो गया, ठीक है, या सपोज या वन फोर्टी हो गया। अब आपको इसमें जो लूज हो रहा है वो फोर्टी रुपीज़ का हो रहा है, ये आपका लूजिंग अभी चल रहा है। तो हाँ, या तो एक ऑप्शन है, या तो हम नीचे के साइड में आएंगे, या फिर दूसरा क्या है कि एटलीस्ट हमें फोर्टी रुपीज़ से ज़्यादा एक ऐसे स्ट्राइक को सेलेक्ट करना है जो मेरा जो भी लॉस चल रहा है वो पूरा का पूरा मैं कवर कर पाऊंगा। लेट्स सी दैट कि ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड जिसकी कॉस्ट अभी चल रही है आपको सिक्सटी रुपीज़, हम क्या करेंगे एडजस्टमेंट बेस के हिसाब से क्या करेंगे ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड वाले को सेल कर देंगे at the level of sixty rupees. So हमारा नेट फोर्टी रुपीज़ था, माइनस चल रहा था जिस जिसमें हमने स्क्वायर अप किया, तो ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ का प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अभी भी अगर निफ्टी ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड के नीचे नहीं गया तो। बट अगर फिर भी अगर मार्केट नीचे आ रहा है एंड आपको फिर भी आप कंफर्टेबल नहीं है निफ्टी ईटीएफ को लेने के लिए, अगेन आप इस ट्रेड को रोल डाउन कर सकते हैं। आपके पास जितना भी आपने लॉस किया है वो उतने प्रीमियम्स को आप नीचे के साइड में जाके कलेक्ट कर सकते हैं। सो ये एक बेस्ट एडजस्टमेंट हो सकता है अपने निफ्टी ईटीएफ को लेने के लिए, ठीक है। सो बेसिकली मेरा कॉन्सेप्ट क्या था कि हम अपने ट्रेड को according to the market, according to the moment of a market, downside moment के हिसाब से हम क्या है अपने ट्रेड को ब्रिंग डाउन करते जाएंगे नीचे के साइड में, ठीक है। सो, अब क्वेश्चन ये होता है कि सपोज हमने किसी भी लेवल पे मार्क ईटीएफ को ले लिया, ठीक है, ईटीएफ को हमने खरीद लिया, अब ईटीएफ को क्या ऐसे ही इन्वेस्ट करके छोड़ देना है, ठीक है, नहीं, बिल्कुल नहीं करना है। हमें ईटीएफ को होल्ड करके जस्ट उसको क्या करना, प्लेज कर देना है, ठीक है। अब हम प्लेज करेंगे, मेरा एक ट्रेडजिनी अकाउंट है जिसमें मैं खुद भी करता हूँ। सो, अगर उसमें क्या है कि मेरे पास अगर हंड्रेड रुपीज़ का ईटीएफ पड़ा है तो इसके ऊपर मुझे नाइन्टी रुपीज़ का नाइन्टी रुपीज़ का मार्जिन मिल जाता है, ठीक है।
मार्जिन। सो अब क्या है कि मेरे पास अब नाइन्टी रुपीज़ का मार्जिन आ गया। इस नाइन्टी रुपीज़ से मुझे क्या करना है, ऑप्शन स्ट्रेटजीज को प्ले करना है, ऑप्शन स्ट्रेटजी ट्रेड करना है। वो ट्रेड कौन से हो सकते हैं, iron condor, short strangle, ratio spread, या फिर इवन जिसमें भी आपका अपना अच्छा कमांड हो, एडजस्टमेंट प्लानिंग, ये सारा चीज़ हो, आप इन वाले चीज़ों में कर सकते हैं। एंड जो स्ट्रेटजी है वो बेस्ड आपको मतलब based on risk and reward के ऊपर होनी चाहिए, सारे पैसे एक जगह नहीं, based on risk and reward के हिसाब से अपना स्ट्रेटजी डाइवर्सिफाई होना चाहिए। That will be also मतलब कि एक देखने वाली बात है, ठीक है। तो सिंपली हम अपने एडजस्टमेंट प्लान में क्या है, अपने पुट को रोल डाउन किए नीचे की तरफ, और जब भी हमने खरीद लिया, जब भी हमें मिल गया ETF, then हमें इसे प्लेज करना है एंड ऑप्शन स्ट्रेटजी को प्ले करना है। सो ऐसे करने से एक लॉन्ग टर्म में बहुत ही ज़्यादा डिसेंट रिटर्न आपको मिल सकता है। मैं थोड़ा सा देखता हूँ, कभी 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 के टाइम में शायद निफ्टी हंड्रेड रुपीज़ हो भी ट्रेड हो रहा था, I think आज से 2016 वगैरह में ऐसे में ट्रेड हो रहा था हंड्रेड रुपीज़ में। सपोज अब, अब अगर आपने उस वाले दिन में अगर आपने ये सारा चीज़ किया हो, इस हंड्रेड रुपीज़ की वैल्यू अभी वन सिक्सटी रुपीज़ समथिंग के आसपास चल रही है। सो सी that कि आपका एक इन्वेस्टमेंट का इन्वेस्टमेंट रहा एंड दूसरा क्या है कि उस इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट के ऊपर आपने कैसे ऑप्शन स्ट्रेटजी को भी प्ले करके एक्स्ट्रा बेनिफिट रहा बेनिफिट ले लिया। सो लॉन्ग टर्म में इसका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है एंड एक आपके पास बहुत बड़ा एसेट बन सकता है। So this was the strategy and ये सारा कुछ था। होप मैं सारा कुछ आपको अच्छे से डिफाइन कर पाया। एंड इवन अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम रहा या फिर कुछ समझ में नहीं आ रहा, you can also contact me on these number eight double eight zero four zero three eight seven eight five. ठीक है, अगर आपको लगता है कि मैं रियल फैक्ट्स और सारी अच्छी चीज़ों को ऊपर बनाता हूँ, you can support me for come back to new videos. You can suggest me अगर आपके पास कोई सा भी सजेशन हो, you can WhatsApp me also that if you have any confusion. So thank you, bye bye, और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए वीडियोज के साथ जहाँ पे डिस्कशन और ये सारा चीज़ हो। तो अब तक के लिए बाय बाय, गुड बाय।